कि फ्रेंज यह जो नए कि अकांटी कॉंसर्ट के बारे में मैं बात करने जा रहा हूं जिसका नाम है मुझे बड़ा प्पसंद है बिकर सब्सक्राइब कुछ प्रैक्टिकल वाला को सब्सक्राइब कभी आपने सुना है किसी ने कहा होगा अरे यार इस से इस ऐसे में Fleisch बात हो रही है वाथ हो रही है यह कि आुछ हए और इसमें की इसक हूनला करें कई मेटीडीरियल अ मतलब इसे मटीरियल मालमने नॉट इंपोर्ट्न इतना इंपोर्टन नहीं है यारी जोटी बात आई नोट इंतो journalists मटलब चैनली के मटलब बोटा ऐसा की सामान नहीं को सब्कॉइबॉ आप मटेरियल का डेके घिव जो एक मतलब थे को में तो में तो में प्रेगारिक स्क्शाइब धर हटसेता ओन जरते ios इसमें क्या खास बात है, खास बात जो है, इसमें कहना है कि और एनी इंसिग्निफिकेंट आइटम विच विछ विछ विल उनली इंक्रीज वर्क अगांटेंट को कितना काम करना पड़ेगा वह मतलब नहीं है, उसके बाद और जाद मतलब है, and will not be relevant to the financial statements users need, अगर जो हम बनाते हैं कि हम financial statement, users जो decision लेंगे उनके लिए बनाते, अब user का decision है वो change नहीं होदे माला है, यह इतना insignificant information है, इसे कुछ बदलने वाला नहीं है हमका decision, then यह जो insignificant item है, इसे क्या होगा, इसे क्या होगा, अगांटें का जो काम है, वो निसेसरी बड़ेगा नहीं, वो एट जो है, लिमित में रहें हैंगे, इसे कि, okay, so if you say, any insignificant item, which will only increase the work of an accountant, and will not be relevant to the user's need, should not be disclosed in the financial statements, okay, है, चलिए, एक example पर ले ले लेते हैं, उसमें समझना आया रहा है, एक शीज़ को कि हम बात क्या कर रहे हैं, तो आप देखिए कि एक company है, और company का हम balance sheet बना रहे हैं, 31st March का जो date है, उस company के पास एक तरफ assets है, है, दो करोल का मशीन है, फिर 10 करोल का भी मशीन है उनके पास, फिर अभी अभी यह 25 करोल का भी मशीन है, तो 25 करोल का मशीन, दर्स करोल, 25 करोल, 25 करोल, 25 करोल, प्लस दो करोल, 37 करोल, प्लस और मिला ज़ा लें तो 13 करोल का total वांके पास assets होता है, total 50 करोल है, तो एक तरफ यह assets की पात चाहिए और दूसरे तरफ कुछ अलट तैप की पात चाहिए, यह श्यास की जो है कंप्पनी के पास स्टेपगलर भी सब्सक्राइब कंपणी के पास नौट्बॉक्स यह कंपनी के पास पास असफस्ट भी है पैंसिल्स फिर्टियर शापनर्स इतने लेकिन इनका वैलिव जो है है इसका वैल्य अगर मैं दिखाऊं सब कुछ exactly हमारे financial statement के यूजर्स हैं कि हमारे पास इतने pen है और इतने pencil है क्या उसके basis पर financial जो user है उसके basis पर कुछ decision बढ़ लेगा हो यहां 50 प्रोड का machine है उसके सामने 10 रुपे का pen है 10 रुपे का pen क्या मतलब कितना material है कितना important times के साथ कुछ मिरेंगी और कभी भी और किसी भी case में ऐसा नहीं होने वाला है कि user का decision इस particular stock of this particular assets this type of assets depend होने वाला है कोई भी चीज़िस इसका वाल्त है और insignificant items है और insignificant items है तो आपको यह financial statement को दिखाने की जरूरत बेरेंगे तो क्या कर सकते हैं दिखाएं नहीं नहीं ऐसा नहीं है आप ऐसे सारे चीज़ों को एक में क्लब करने और एक में क्लब करके उसको डाल आप कह सकते हैं कि other assets ऐसा कह सकते हैं actually कि other assets भी नहीं कहते हैं real life में कहते हैं इतना छोटा इसको asset treat करूंगा तो फिर यह अगले साल चला जाएगा अगले साल फिर से बुक में बैठा रहेगा फिर अगले साल उसको handle करना को लगा मुझे तो majority cases के 100% cases में ऐसा होता है कि यह ऐसे जो भी चीज़े हैं जहां पर value इतने छोटे हैं इसको हम asset मानते ही नहीं इसको expense मान लेजा है यार यह future value कुछ नहीं है इसी साल में इसका 100% depreciation कर दो अगले साल के भूप में इसको जाना भी नहीं तो इसमें क्या हुआ इसमें हमने है financial statements में जो है club करके दिखाया ऐसा नहीं है हमने दिखाया ही नहीं इसको expense मानके इसे जाल में खतम कर दिया तो यह दिखे बड़ा practical concept है प्रेक्टिकल कॉंसेप्ट है दो सब्सक्राइब करना चाहिए वो करो ही मत उसको पस expense करके उसको जो खाली करो देखा आपने तो यह जो है यह concept है यह concept है यह concept बड़ा practical बड़ा काम ड़ा concept है क्योंकि यह accountant का जो है आप आपने देखा है काम बहुत बचा देता है एक बड़े सब्सक्राइब क्या कर सकता है अपना काम आसान कर सकता है अगर अलग तरीके से ट्रीट करें या तो क्लब कर ले या तो अगर आसे वाली बात हो रही है तो उसको इसी साल में इसको बाहर निकार दे है accounting books से ओके सो इसके अलावा material concept के बारे में एक बात तो मैं जरूर कहना चाहूंगा कि यह जो है एक दूसरा philosophy है accounting में इसको कहते हैं full disclosure philosophy तो full disclosure philosophy के यह material concept सब्सक्राइब करता है एक तरफ full disclosure कहता है कि वहीं देखिए सब कुछ सारा का सारा इंफर्मेशन है कंपनी का वह आपको यूजर को दिखाना चाहिए सब्सक्राइब करता है और इसके कारण से मैं ऐसा करूंगा यह जो सब्सक्राइब कर देता हूं और दूसरा चीज जितना हो सके उतना मैं अगले साल पर दूस्में नहीं जाने को ठीक है और इस चीज को अलाव करता है इसलिए इसलिए मेरा फेवरेट कॉंसेप्ट भी है विकाद यह ठीक है तो यह था कर दोद्दाब में अपला बाद़ के लिए्ट को यह था जाय यह थाजिए टाहर जाएव सूप्ट्ट यह जज़िसी कांप यह